हाँ जी, good morning. Parishkar classes Sardarshahar के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज है 20 जून, तो हम इस वीडियो में 20 जून से रिलेटेड जितने भी करंट अफेयर के क्वेश्चन बनते हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को अंत तक देखना। अंत में आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना। और अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगे तो अपने दोस्तों के पास शेयर ज़रूर कीजिएगा। इस वीडियो की PDF आपको हमारे प्ले स्टोर पे जो ऐप है उस पे मिल जाएगी और टेलीग्राम चैनल पे भी मिल जाएगी। इन दोनों की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और ऑफलाइन के साथ साथ आप ऑनलाइन में भी प्यार देते रहिए और क्लास कैसे लग रही है वो भी आप मेरे को ज़रूर बताना। वीक में 3 दिन क्लासें आएगी, ये 3 दिन रखूँगा मैं, दो दो तीन तीन दिनों का करंट अफेयर का वीक डेली न रखे 3 दिन रखूँगा। तो इस पे भी आप अपना विचार ज़रूर रखिएगा। तो चलिए देर नहीं करते हुए अपन स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन क्या है? तो पहला क्वेश्चन है, हाल ही में 23 जून को बीजिंग में ब्रिक्स शिखर सम्मेलन का कौन सा संस्करण आयोजित हुआ है? तो बीजिंग किसकी राजधानी है? चीन की राजधानी है। और कौन सा संस्करण यहाँ पर स्टार्ट हुआ है और किसका? तो ब्रिक्स का। और कौन सा संस्करण हुआ है? तो ये 14वां संस्करण हुआ है। कौन सा? ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। 14वां संस्करण हुआ है और कब हुआ है? 23 जून को हुआ है। और कहाँ पर हुआ है? तो बीजिंग में हुआ है। बीजिंग की किसकी कैपिटल है? तो चीन की कैपिटल है। अब चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग है और इसकी अध्यक्षता कौन कर रहा है ब्रिक्स की? तो भी चीन ही क्या कर रहा है, इसकी अध्यक्षता कर रहा है, याद रखना। और ब्रिक्स, तो ब्रिक्स की स्थापना कब हुई थी? तो 2009 में स्थापना हुई थी। कब हुई थी? 2009 में ब्रिक्स की स्थापना हुई थी। ब्रिक्स में कौन-कौन से देश आते हैं? तो नोट कीजिएगा, ब्राजील, रूस, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका, ये देश आते हैं। कौन-कौन से? 5 देश है, ब्राजील, रूस, भारत, चीन, दक्षिण अफ्रीका। तो ये 5 देश है जो ब्रिक्स किस में आते हैं? ब्रिक्स में आते हैं। समय, सम, इसकी स्थापना 2009 में हो गई थी, तो ये भी आप याद रखने का। और चीन है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट, बालिका पंचायत शुरू करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बना है? ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है कि बालिका पंचायत स्टार्ट करने वाला देश का पहला स्टेट कौन सा बना है? तो ये गुजरात बना है। कौन सा? गुजरात है, वो बना है देश की पहली पंचायत, बालिका पंचायत स्टार्ट की है इसने। और कहाँ पर की है? तो कच्छ जिले हैं, वहाँ के कुनारिया, मोटागुआ और वडसर गांव, इन तीन गांवों में की है। इनमें बालिकाओं के द्वारा है वो, इनको बालिकाओं को अच्छे शिक्षा और प्रोत्साहन के लिए है वो बालिका पंचायत शुरू की गई है। तो आप याद जरूर रखिएगा। और सीएम कौन है? तो भूपेंद्र भाई पटेल। कौन? भूपेंद्र भाई पटेल। और गवर्नर आचार्य देवव्रत है। कैपिटल इसकी गांधीनगर है। और इसमें सोमेश्वर वो अक्षरधाम मंदिर है, आप सबको याद ही होगा। 1025 में गजनवी लूट के लेके गया था सोमेश्वर मंदिर को। और दुनिया का पहला पहला जिंक स्मेल्टर प्रोजेक्ट वो भी कहाँ चल रहा है? तो गुजरात में ही चल रहा है। चलिए नेक्स्ट, भारत और दक्षिण एशिया में सर्वश्रेष्ठ कौन सा हवाई अड्डा माना गया है? तो सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डा भारत और दक्षिण एशिया का कौन सा माना गया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बेंगलुरु एयरपोर्ट। बेंगलोर को जो हवाई अड्डा है ना, वो भारत का दक्षिण एशिया और भारत का सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डा है वो माना गया है। यह यात्रियों को बेहतर सुविधा देता है और मतलब बोलते हैं ना कि फाइव स्टार फैसिलिटी देता है, हर एक चीज़ की सुविधा देता है, इसी की वजह से है। और स्वच्छता का भी ध्यान में रखता है, बिजली का भी ध्यान रखता है, सबका। तो इसी के तहत इसे भारत और एशिया का सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डा दिया गया है। और कब दिया गया है? तो ये 16 जून को दिया गया था। और इससे पहले बता दूं, मार्च 2022 में भी कौन सा ऐसे हवाई अड्डा मिला है? तो विंग इंडियंस, विंग इंडिया का भी इसे सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार मिला हुआ है, विंग इंडिया। तो आप याद रखिएगा। और मुंबई एयरपोर्ट छत्रपति शिवाजी, जो भारत का पहला हाइब्रिड बिजली उत्पादन करने वाला ये राज्य सॉरी एयरपोर्ट है चालू करने वाला, तो आप याद जरूर रखिएगा, जो अपन ने दो दिन पहले डिस्कस किया था मुंबई वाले लास्ट क्लास में। हाल ही में सोमालिया का, सोमालिया के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? सोमालिया, तो सोमालिया देश है, इसके नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो ये बने हैं हजमा आब्दी बर्रे बने हैं। कौन? हजमा आब्दी बर्रे हैं, वो इसके नए प्रधानमंत्री बने हैं। तो आप इसका याद जरूर रखिएगा। तो चलिए अपन थोड़ा सा सोमालिया के बारे में भी जान लेते हैं। तो सोमालिया, तो सोमालिया के हजमा अब्दी बर्रेस प्रधानमंत्री बनी है। तो इसकी कैपिटल तो मोंगादिसु, क्या मोंगादिसु इसकी कैपिटल है। और राष्ट्रपति है हजन शेख मोहम्मद। कौन है? हजन शेख मोहम्मद इसके राष्ट्रपति है। और पीएम नए बने हैं वो आपको मैंने बता दिया। हाल ही में इजराइल देश ने जल समझौता किस देश के साथ किया है? तो ये 30 साल के लिए समझौता हुआ है। और ये किस देश के साथ किया है? तो ये हरियाणा के साथ किया है। और किसने किया है? तो ये किया है इजराइल ने। किसने कहा है? इजराइल ने किया है हरियाणा के साथ में। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। और ये 15 जून को समझौता हुआ है, 30 सालों के लिए समझौता हुआ है। अब हरियाणा, तो हरियाणा के बारे में चर्चा करते हैं। सीएम कौन है? तो सीएम मनोहर लाल खट्टर है। और राज्यपाल, तो राज्यपाल या गवर्नर बंडारू दत्तात्रेय हैं। और कैपिटल चंडीगढ़ है। हवाई टैक्सी मेरी विरासत योजना और नेशनल पार्क पूछ लें यहाँ पर, तो कल्लेसर और सुल्तानपुर यहाँ पर नेशनल पार्क है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चर्चा करते हैं। किस राज्य के सीएम ने अन्नम एझथम योजना प्रारंभ की है? तो अन्नम एझथम योजना किस राज्य ने प्रारंभ की है? तो ये थोड़ा नाम से भी आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि ये इधर राजस्थान और हरियाणा इसमें तो नहीं होंगी, इन दोनों में तो। अब केरल और तमिलनाडु पे हैं, तो ये अन्नम ये तमिल भाषा में है, तो ये तमिलनाडु सीएम के द्वारा है वो जारी की गई है। किसके लिए, किसके द्वारा? तो तमिलनाडु के सीएम के द्वारा है। जो एम के स्टालिन जी है वो बालिकाओं के लिए है, वो शिक्षा अच्छा देने के लिए ये योजना प्रारंभ की गई है। तो तमिलनाडु, तमिलनाडु के कैपिटल तो चेन्नई है। सीएम आपको मैंने बता दिया। आर एन रवि इसके क्या है, गवर्नर है। अंगदान में ये पहले स्थान पर है, मछली उत्पादन में भी ये पहले स्थान पर है। और भारत का सबसे बड़ा विशाल संग्रहालय वो कहाँ है? तो वो चेन्नई में है। और सलीम अली पक्षी विहार केंद्र तो वो कोयम्बटूर तमिलनाडु में है। तो आप याद है जरूर रखिएगा। सरकार द्वारा अग्निपथ योजना के तहत अधिकतम आयु सीमा कितनी निर्धारित की गई है? देखिए ये स-, देखो सरकार के द्वारा नीतियाँ लाई जाती हैं, तो इसमें ये अग्निपथ योजना जैसे लाए गए हैं तो सबने कहा कि अच्छी योजना है, ये है। तो इसमें जब अच्छी है तो ये बताइए 3 दिन के अंदर 3 संशोधन कैसे हो गए? अब विरोध तो ऑब्वियसली होगा ही, क्योंकि 4 साल से शांति प्रदर्शन किए जा रहे थे जो हमारे नौजवान थे, और उनको अब झटका दे दिया गया कि अब आपको एक तो भर्ती में सिर्फ 4 साल ही रखा जाएगा और वो भी कॉन्ट्रैक्ट बेस ही है। तो आजकल वो बोलते हैं ना कि इंजीनियरिंग की डिग्री होती है 4 साल की, और ये यहाँ पर 4 साल देश की सेवा करा रहे हैं और उसमें कोई यहाँ पर अपने को एक्स सर्विसमैन और कोई भी कोटा नहीं मिल रहा है। तो इसमें सही तरीके से देखा जाए तो बजट में सरकार की तरफ ज़्यादा फ़ायदा होगा, बाकी मैं पर्सनली बताऊं तो मैं तो इस योजना के सख्त खिलाफ हूं, और क्योंकि हालांकि मैं खुद आर्मी की तैयारी नहीं करता, लेकिन फिर भी आपको मैं बता देता हूं। और इसकी जो पहले साढ़े सत्रह से इक्कीस रखी गई थी, वो अब बढ़ाकर तेईस साल कर दी गई। कितनी? तेईस साल कर दी गई है, साढ़े सत्रह से बढ़ाकर, साढ़े सत्रह से इक्कीस थी तो अब तेईस साल कर दी गई है। ये मेरा पर्सनल राय था, किसी को भड़काने का मेरा कोई उद्देश्य नहीं है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, उन्नीस जून को चौवालीसवें शतरंज ओलंपियाड की ऐतिहासिक मशाल रिले का शुभारंभ किसके द्वारा किया गया है? तो उन्नीस जून को चौवालीसवें शतरंज ओलंपियाड का ऐतिहासिक रिले का है वो शुभारंभ किसके द्वारा किया गया है? तो ये नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया है। किसके द्वारा? नरेंद्र मोदी जी के द्वारा है वो किया गया है, हमारे पीएम जी के द्वारा किया गया है। और उन्नीस जून को शतरंज ओलंपियाड का ऐतिहासिक मिसा मसाल मिसाल रिले है ये स्टार्ट स्टार्ट करने वाला ये भारत है, वो एकमात्र अपना देश है। तो आप याद जरूर रखिएगा। और ये कहाँ पर होगा? तो ये नई दिल्ली में होगा, जब अपनी इंडिया की कैपिटल में होगा। हाल ही में टी ट्वेंटी में पचास रन तक पहुंचने वाले सबसे उम्रदराज भारतीय कौन बने हैं? तो ये दिनेश कार्तिक ने है, वो सैंतीस साल की उम्र में है, वो अनोखा रिकॉर्ड है वो अपने नाम किया है, जिन्होंने सैंतीस साल और पंद्रह सोलह दिन में है वो फिफ्टी बनाकर है। और किसके खिलाफ? दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ उम्रदराज पहले भारतीय बन गए हैं। इससे पहले एम एस धोनी थे। कौन थे? एम एस धोनी थे, जो छत्तीस साल दो सौ पैंसठ दिन, मतलब पूरे सैंतीस साल नहीं हुए थे, नौ महीने कह सकते हो या साढ़े आठ के आसपास आ जाएंगे, तीन सौ पैंसठ होते हैं तो अब देख लो, घटा लो सौ दिन और। तो दिनेश कार्तिक इनका सही उत्तर है। और इससे पहले दो हज़ार अठारह तक ये किसके नाम था? तो महेंद्र सिंह धोनी के नाम था। चलिए नेक्स्ट, हाल ही में फादर्स डे कब मनाया गया? तो फादर्स डे आप सबको बनाया गया है, कल ही बनाया गया है इस संडे को। तो उन्नीस जून को फादर्स डे है वो मनाया जाता है। फादर्स डे, मदर्स डे, ये तो आप सबको पता है, इंपॉर्टेंट डे वाले क्वेश्चन है, तो इनको याद में ज़रूर रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारत बांग्लादेश की संयुक्त सलाहकार आयोग की कौन सी बैठक आयोजित हुई है? तो संयुक्त सलाहकार आयोग की बैठक की भारत और बांग्लादेश के बीच में कौन सी हुई है? सातवीं बैठक हुई है। कौन सी? सातवीं बैठक है हुई है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। सातवीं बैठक किसके साथ हुई है? बांग्लादेश के साथ। और बांग्लादेश की कैपिटल ढाका है। उन्नीस जून को हुई है। और पीएम कौन है? शेख हसीना है। और इसका खुद का सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म भी है, आप याद रखना। और फेसबुक वगैरह इनको क्या रखा है, इसने प्रतिबंध लगा रखा है। हाल ही में कहाँ?
बांस में रहने वाली चमगादड़ की नई प्रजाति मिली है। तो बांस में रहने वाली चमगादड़ की नई प्रजाति है, प्रजाति है वो मेघालय में मिली है। कहाँ मिली है? मेघालय में मिली है, जो एक चमगादड़ की नई प्रजाति है। और मेघालय में, तो मेघालय के बारे में जानते हैं। तो मेघालय का स्थापना दिवस अगर आपको पूछ ले तो वो मनाया जाता है 21 जनवरी को, और 1972 को है ये स्टेट बना था। कैपिटल शिलोंग है और गवर्नर कौन है? सत्यपाल मलिक है। सीएम तो कॉनराड संगमा है, कॉनराड संगमा है। जल नीति लागू करने वाला ये पहला राज्य है। इसका नया जिला बना था अभी थोड़े दिन पहले, तो ईस्टर्न वेस्ट खासी हिल्स इसका नया जिला बना था। और ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस आईआईटी ने सेप्टिक टैंक की वो साफ करने के लिए रोबोट विकसित किया है? तो ये आईआईटी मद्रास ने किया है। किसने? आईआईटी मद्रास ने है वो सेप्टिक टैंक को साफ करने के लिए है वो रोबोट है वो विकसित किया है। तो आप याद रखना। और हाइपर लूप भी, भारत का पहला हाइपर लूप भी किसने स्टार्ट किया है? तो वो आईआईटी मद्रास ने किया है। हाल ही में कौन सा देश पहली बार नाटो शिखर सम्मेलन में भाग लेगा? तो पहली बार नाटो शिखर सम्मेलन में है वो जापान देश है वो भाग लेगा। कौन सा? ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है, जापान देश भाग लेगा। किस मिलेगा? नाटो मिलेगा। तो चलिए नाटो की तरफ चलते हैं। इसकी फुल फॉर्म, तो नाटो की फुल फॉर्म हो जाएगी North Atlantic Treaty Organisation. Note कीजिएगा, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, जिस, जिसकी स्थापना 1949 को होती है। और इसमें टोटल कंट्री कितनी है? तो 30 देश इसमें शामिल है। ये आपके लिए छोड़ा गया क्वेश्चन था, जिनका काफ़ी लोगों ने सही आंसर दिया, तो उनका तहे दिल से शुक्रिया। और ये आज का क्वेश्चन है आपके लिए छोड़ा गया, तो इसका भी आप क्वेश्चन का आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना। आपके उत्तर का मुझे बेसब्री से इंतज़ार रहेगा। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया है। अगर ये वीडियो पसंद आया तो शेयर ज़रूर कीजिएगा, और नहीं पसंद आया तो रीज़न कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अब मैं आपसे आज्ञा लेता हूँ। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।